स्वागत है आप सभी का अमारे यूट्यूब चैनल पर डाक करम योगी पोर्टल जो कि आप ट्रेनिंग पर्पस के लिए यूज करते हो उसको काफी बार आपने एक प्रोब्लम फेस करी है पासवर्ड रीसेट और दूसरी प्रोब्लम फेस करी है अकाउंट अगर आपका लो अकाउंट ही लोक हो जाएगा फिर आपको वो ड्विजन ओफिस से एक दूसरा तरीका जो हम आपको बताएंगे जिससे आप वो अकाउंट अनलोक कर सकते हो जैसे ही आप साइन इन वाली टैप पर जाते हो आपको सबसे लास्ट ऑप्शन मिलेगा फोर्गेट पासवर्ड लोक्ड अकाउंट आपको सबसे पहले अपनी यूजर आईडी डालनी है एंटर यूजर नेम के अंदर यूजर आईडी आपकी इंप्लोई आईडी जो से आपकी इंप्लोई आईडी है वो ही यूजर आईडी होती है तो आपने वो टाइप करनी है एक डिजिट की आपकी employee ID है चाहिए आपकी designation कोई भी हो तो आप सबसे पहले employee ID इस box में डाल लोगे तो जैसे ही आप employee ID डाल दोगे अब by default ये forget password पर ही टिक है तो सबसे पहले आपका password reset होगा अगर आपको unlock करना है अपना account तो आप उसके tab को change करके unlock account वाली tab टिक कर दो तो आपको अपने OTP चला जाएगा जो कि आपको यहां भरना है आप वोके पर क्लिक करो इसके बाद जैसे ही आप mobile पर वो OTP रिसीव कर लेते हो वो OTP आप इस खाली box में डाल दोगे और submit कर दोगे जिसे आपका जो password है वो reset हो जाएगा और reset password भी हम आपको बता देते है जो आपको की इसके बाद मिलेगा ऐसे आप submit पर क्लिक करोगे password जो है वो reset होने के बाद आपको PTC at the rate 1509 यह आपका default password है जैसे आप login करोगे उसके बाद आपको default password पहले change करना होगा तब ही आप इसमें काम कर सकोगे और दूसरा option जो है employee ID होती है अनलोग के लिए तो आपको employee ID डालनी है पर पहले आपको टैब chain करना है अभी forget password पर जो है वो blue light है तो आपको वो unlock account पर क्लिक करना है जैसे आप unlock account पर क्लिक करोगे उसके बाद send OTP पर आप क्लिक कर दो तो आपके registered mobile नंबर पर एक OTP जाएगा वो OTP आपको इसमें डालना है और उसके बाद आप जो है वो unlock अपना account कर लोगे यह देखिए इसने notification दी है कि आपके mobile पर OTP चला गया है इसको आप रेसीव करोगे वो OTP आपको यहां भरना है आप जैसे वो OTP भर लोगे उसके बाद आपको submit कर देना है सम्मिट करने के बाद आपका प्रोसेस जहां वो complete हो गया उसके बाद आपको दुबारा sign in वाली टैप पर ही जाना है sign in वाली टैप जो है आप दुबारा एक ब्राउजर को रिफ्रेश करके यहां से या फर यह close करके कर सकते हो अगर आपके बास OTP मुबाइल पर नहीं आ रहा तो आप चेक कराएं कि मुबाइल नमबर या तो आपका चेंज हो गया है तो उसके लिए आप division office को बताएं और वहां से समस्य का हल करवाएं